हाय दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे MDRT दो महीना अभी हमारे पास है। ये दो महीने के अंदर में हम MDRT कैसे अचीव कर सकते हैं, इस विषय को लेके बहुत ही डिटेल में बात करेंगे। बने रहिएगा एंड तक। मैं पाँच मुद्दे आपके बीच में रखूँगा और हमेशा की तरह आप सभी को मालूम है कि पांचवा मुद्दा कितना इंपॉर्टेंट रहता है। सो एंड तक बने रहिएगा और इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। तो दोस्तों, मैं Mukesh Joshi, Indian Institute of Excellence से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। हर सोमवार को एक वीडियो लेके आपके बीच में उपस्थित होता हूँ और बहुत सी बातें, बहुत सा ज्ञान इस वीडियो के माध्यम से आपको प्राप्त होता है। जिन्होंने भी यूट्यूब चैनल मेरा सब्सक्राइब नहीं किया, खटाखट सब्सक्राइब कर दो, और जिन्होंने सब्सक्राइब किया लेकिन बेल बटन नहीं दबाया तो बेल बटन जरूर दबाओ, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि आपको मेरी नोटिफिकेशन मिले। हालाँकि हर सोमवार को वीडियो लेके आपके बीच में उपस्थित होता ही हूं मैं। चलिए आज हम बात करेंगे पाँच मुद्दों के साथ कि हम किस तरह से MDRT को कंप्लीट कर सकते हैं, इवन दो दस महीने कंप्लीट हो चुके हैं। ये ग्यारहवां महीना है और ग्यारहवां महीने के अंदर में आप सभी को मालूम है फेस्टिवल्स बहुत आ रहे हैं और फेस्टिवल के दौरान भी हम कैसे टिके रह सकते हैं ये मैं अगले सोमवार को आपको लेके आऊँगा। मीनवाइल आज हम बात करेंगे पाँच मुद्दों के साथ में कि हम MDRT किस तरह से हम लोग इतने शॉर्ट टर्म के पीरियड के अंदर में भी हम कैसे कर सकते हैं। सबसे पहला मुद्दा है, सबसे पहले तो आपको चेक करना होगा कि MDRT के लिए आपका कितना कमीशन जो है वो बाकी है। सो वो आपको सबसे पहले आपको चेक करना होगा। आप चेक कर लीजिए कि कितना कमीशन आपका बाकी है। चलो मान के चलते हैं कि अगर आपका 50% कमीशन बाकी है, 50% आपका प्रीमियम हो चुका है, 50% प्रीमियम आपका बाकी है, पकड़ के चलिए कि 17-18 लाख रुपया प्रीमियम अभी भी आपको चाहिए। अगर ये 17-18 लाख रुपीस का प्रीमियम लाना है, वो भी दो महीने के अंदर में लाना है, सिंपल सी बात है कि 9 लाख के हिसाब से हम स्ट्रेटेजी बनाए या तो 10 लाख का पर मंथ के हिसाब से हम स्ट्रेटेजी बनाए, दो महीने के अंदर में 20 लाख का प्रीमियम हो सकता है। बहुत बाकी है तो आप उस हिसाब से कैलकुलेशन कीजिए कि सबसे पहले आपका बाकी कितना है। पहला मुद्दा यह है कि अगर मुझे दो महीने के अंदर में 20 लाख का प्रीमियम या 18-17 लाख का प्रीमियम अगर मार्केट से मुझे उठाना है तो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग तो ये है कि we need a prospect for that. आज प्रोस्पेक्ट नहीं है तो फिर आप प्रॉब्लम तो यही है ना कि सबसे पहले हम जाएँगे कहाँ, किससे बात करेंगे, क्योंकि माल तो कौन देगा, प्रीमियम कौन देगा, पार्टी देगी।
तो सबसे पहले ये वीडियो समाप्त तो होने के बाद या तो रात को सोने से पहले you have to find out 200 prospects, 200 prospect को ढूंढना पड़ेगा। मेरे प्रोस्पेक्ट के ऊपर बहुत सारे वीडियोस हैं, वो आप देख सकते हैं, उसके माध्यम से आपको ये पता चलेगा कि प्रोस्पेक्ट कहाँ से ढूंढे जाए। नो डाउट आपके जान पहचान वाले, आपके ऑलरेडी एग्जिस्टिंग क्लाइंट है, उनमें से भी जरा चेक करो कि जो जो क्लाइंटों ने आपको पॉलिसियाँ 4-5 साल पहले दी हुई है तो ये तैयार हुए हैं। सो ऐसे कम से कम 200 नाम लिख के आज रात को आपको सोना है। ये आपका सबसे पहला असाइनमेंट रहेगा, राइट। तो first assignment, you should have a 200 prospect list. चलो इसमें थोड़ा सहयोग मैं और देता हूं। आपके मोबाइल नंबर में जितने भी कॉन्टैक्ट है जरा चेक करो, उन सब लोगों को आपने पॉलिसी की बात की है क्या? मैं आपको गारंटी देता हूं 60% नाम और नंबर ऐसे होंगे कि जिनको आपने पॉलिसी नहीं बेचा, शायद 40% आपके कस्टमर हो सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें से 200 नाम आपको ढूंढ के अलग निकालने जिनके नाम और नंबर आपके पास में होने चाहिए। ये पहला मुद्दा है। चलिए दूसरा मुद्दा क्या है? दूसरा मुद्दा है 200 लोगों का लिस्ट तैयार किया, इनको आपको सेग्रीगेट करना है। एम यू आर फॉर्मूला के ऊपर में आपको वर्क करना है। एम का मतलब है जो मिडल ग्रुप है, मिडल इनकम ग्रुप है। देखिए पुअर वालों को तो आउट ही करना पड़ेगा, क्योंकि पुअर वाले तो सबसे पहले जाके आपको यही बोलेंगे पैसे नहीं हमारे पास में, अभी ये टाइम नहीं है कि उनको समझा उनको पटाओ। तो सीधे मिडिल क्लास वाले को पकड़ो। मिडिल क्लास वालों के पास सबसे पहले 200 में से मिडिल क्लास वालों को सेग्रीगेट करो। यू का मतलब है अपर मिडिल क्लास को सेग्रीगेट करो और आर का मतलब है रिच क्लास को सेग्रीगेट करो। तो एम यू आर फॉर्मूला के ऊपर में आपको 200 लोगों के नाम को सेग्रीगेट करना है। मिडिल इनकम ग्रुप को हम बताएंगे 30 टू 40,000 के आसपास या 30 टू 50,000 का प्रीमियम हम उनको कोट कर सकते हैं। अपर मिडिल क्लास को हम 50 टू 60 या 70,000 का प्रीमियम हम लोग कोट कर सकते हैं। एंड रिच क्लास को 1 लाख एंड अबव का प्रीमियम हम लोग कोट कर सकते हैं। आपको ये तीनों ग्रुप के अंदर में 200 नाम जो लिखे थे ना, उसमें से ये तीनों ग्रुप के अंदर से आपको 30 30 30 नाम या 30 35 नाम आपको अलग करना है। सो 100 प्रोस्पेक्ट, अभी 100 लोग आपके निकल जाएंगे। कौन से? वो जो बहुत ही लोअर मिडिल क्लास या तो पुअर क्लास के हैं, बाद में टच करने वाले लोग हैं। अभी आपने जो 100 लोग सेग्रीगेट किए एम यू आर फॉर्मूला के ऊपर में, right. So middle group, upper middle group and rich class.
आपको 100 लोगों को अभी इन्हीं 100 लोगों को आपको फोकस करना है। और फोकस हम किस तरह से करेंगे दोस्तों? फोकस करेंगे मुझे 35 के मिडिल इनकम ग्रुप में से मुझे 10 लोगों को एनकैश करना है, 10 लोगों का पॉलिसी मिलना चाहिए। मुझे 30-33 नाम मैंने लिखे हैं और वो है अपर मिडिल क्लास के, उसमें से मुझे 10 लोगों को एनकैश करना है। और रिच क्लास के जो मैंने 30-35 नाम लिखे उसमें से मुझे 10 लोगों को एनकैश करना है। तो मान के चलो कि 30,000 भी अगर प्रीमियम की एवरेज निकलती है तो आपको 3 लाख रुपए मिडिल ग्रुप से निकलेंगे, 6 लाख रुपए आपको अपर मिडिल ग्रुप से निकलेंगे और 10 लाख रुपए आपको रिच क्लास से निकलेंगे। तीनों में से मुझे 10 10 10 10 केस मुझे निकालने हैं। जो भी 2 महीने में फॉलोअप लगेगा इन्हीं 100 लोगों को फोकस करने की आपको कोशिश करनी है। और देखिए 100 में से मैं खाली 30 एनकैश करने को बोल रहा हूं मैं, और 30 मतलब 70 इसमें पहले 200, 200 में से 100 निकाल दिए, बाकी 100 बचे, उसमें से भी मेरे को 30 लोग खाली पॉलिसी लेंगे, 70 लोग भी अगर मेरे से नहीं लेंगे तो भी मेरा 19 लाख से 20 लाख रुपए के आसपास का मेरा प्रीमियम निकल के आ सकता है। तीसरे पॉइंट में अगले 2 महीने तक इन्हीं 100 लोगों को रोज के 3 से 5 मीटिंग करने पड़ेंगे। हमारे पास पौने दो महीने हैं, ये पौने दो महीने के अंदर में से रिपीट मीटिंग भी करनी पड़ सकती है। आप दिखाओगे और पहली बार गए और 10 के 10 लोगों ने पहले से पॉलिसी ले ली आपसे, ऐसा नहीं होगा। जो 30 लोगों को मिले, 30,000 की इनकम वाले, 30,000 का प्रीमियम देने वाले, उन लोगों में से जो 10 लोग सिलेक्ट आपने किए या 12-15 लोग सिलेक्ट किए, इनको फॉलोअप मारना पड़ेगा। इसलिए 3 से 5, 3 से 5 मीटिंग अपने को अगले 2 महीने तक अपने को कंप्लीट करनी है, राइट। ये मेरा तीसरा मुद्दा रहा। Let us move to the fourth point के ऊपर में हम लोग जाते हैं। अभी यहां पे प्रश्न ये उठेगा कि मुकेश भाई इनके पास जाके बोलना क्या है, इनको कहना क्या है, ये क्या कहेंगे कि ये लोग पॉलिसी ले लेंगे। और इसके लिए मैं आपसे एक ही बहुत पावरफुल सजेशन मैं आपको दूंगा, फ्री ऑफ कॉस्ट वाला सजेशन दूंगा, और वो सजेशन ये है कि अनेकों वीडियो मेरे प्रेजेंटेशन के बने हुए, अनेकों वीडियो, लेकिन मैं देखता हूं बहुत सारे वीडियोस ऐसे हैं कि जिसके अंदर में इतना पावर भरी पड़ी हुई है, प्रेजेंटेशन की बातें हुई है, लेकिन अभी भी जिस प्रकार के व्यूज उसके होने चाहिए वो नहीं है। आपको क्या करना है मालूम है, अगले 2 महीने तक रोज सुबह में 2 वीडियो, जो नहीं देखी वो वाली वीडियो देखो। प्रेजेंटेशन के अनेकों टॉपिक है, जाओ मेरे यूट्यूब चैनल के अंदर में जाओ, चैनल के अंदर में जाके जितने भी पॉपुलर वीडियो है, जितने भी प्रीवियस वीडियोस हैं, वो सब अगर सर्च मारो तो आपको पता चलेगा कि रोज की सुबह में दो वीडियो देखो, सोने से पहले दो वीडियो देखो। कितना टाइम लगेगा मालूम है आपको? 12, 15, 20 मिनट की वीडियो होती है। तो आपको आधा घंटा सुबह में देना है और आधा घंटा सोने से पहले आपको देना है। रोज की चार वीडियो अगले दो महीने तक आपको देखनी है और फिर देखो क्या परिवर्तन आता है। इतनी चीजें आपको, इतना ज्ञान इसमें से मिलेगा कि पार्टी के सामने क्या बोलना वो आपको समझ में आएगा। टाइटल के ऊपर बिल्कुल नहीं जाना। कई बार ऐसा होता है टाइटल में कुछ नहीं है लेकिन अंदर जो है वो मसाला भरा पड़ा है, अंदर जो है प्रेजेंटेशन, बहुत प्रेजेंटेशन मैंने दिए हुए हैं। तो ये मेरा चौथा मुद्दा रहा। और अभी पांचवें मुद्दे की ओर आगे बढ़ते हैं। आखिरी मुद्दा जो मैंने आपको कहा था बहुत इंपॉर्टेंट है और एंड तक रुके रहना। दोस्तों ये जो पांचवा मुद्दा है ये ये है कि ये जो सौ लोगों के पास आप जाओगे ना और आपको बीस लाख रुपए का प्रीमियम चाहिए, राइट? चलो मान के चलो, क्या होता है पता है, सेल कब होती है और क्लोजिंग कब होती है और पॉलिसी कब अपने हाथ में आती है। मान के चलो कि अगर ऐसा कोई कंडीशन है, ऐसी कोई सिचुएशन है, ऐसी कोई आकाशवाणी होती है, कोई ऐसा ज्योतिष है जो आपको यह बताता है, जो प्रखर ज्ञानी है और जो आपको यह बताता है कि 31 दिसंबर को तुम्हारा आखिरी दिन है। ईश्वर आपको 100 साल की उम्र दे, लेकिन आपका MDRT करवाने के लिए कुछ कुछ ऐसी चीजें बोलनी पड़ती है जो मैं पसंद नहीं करता, लेकिन जरूरी है। मान के चलिए कि आपको यमराज सपने में आए और उन्होंने कहा कि 31 दिसंबर ये तेरी जिंदगी का आखिरी दिन है। अब अनेकों लोगों ने आपसे उम्मीदें रखी है कि आप MDRT करो, आपके जितने भी आपके डेवलपमेंट ऑफिसर है या आपके CLI है या तो आपके एजेंसी मैनेजर है, इन लोगों ने आपसे उम्मीदें रखी है कि जिंदगी में एक बार आप MDRT करके दिखाओ। अब आखिरी चांस है, 31 दिसंबर के बाद तो इस दुनिया में हम नहीं है। आपके बीवी बच्चों को भी आप सक्सेसफुल हो इसका प्रूफ ये है कि आपने MDRT किया। अब जरा सोचो, अगर ऐसा यमराज कह के गए कि 31 दिसंबर तक तुम्हारी ज़िंदगी है और ये दो महीने के अंदर में तुम्हारे सीनियर के, तुम्हारे फैमिली मेंबर के सपने अगर तुम्हें पूरे करने हैं तो क्या करोगे? MDRT होगा कि नहीं होगा? चलो सोचो। अब दूसरी एक अच्छी वाली कंडीशन देता हूँ। ये दूसरी वाली कंडीशन ये है कि यमराज ने अपना, आपने विनती की, आप गिड़गिड़ाए, आपने यमराज को बोला, यमराज मेरी उम्र तो देखो, अभी उम्र ही कहाँ है, मेरे छोटे छोटे तो बच्चे हैं, कितनी ज़िंदगी में काम करना है, इस उम्र में आप मेरे को लेके जाओगे, थोड़ी दया करो, थोड़ी रहम करो, कुछ तो करो। और यमराज आपको बोल रहे हैं, चल एक काम करता हूँ, एक ही कंडीशन है, इकतीस दिसंबर को नहीं लेके जाना है तो, और वो कंडीशन ये है कि तेरे को MDRT करके दिखाना है। इकतीस दिसंबर तक MDRT हो गया तो मैं यहीं पर ही रखूँगा तेरे को, और नहीं हुआ तो तेरे को उठा के लेके जाऊँगा। चलो अब मुझे बताओ, MDRT कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? ये मान के चलो, ऐसे सोचो कि इकतीस दिसंबर 2023 को मेरा MDRT नहीं हुआ तो यमराज मेरे को लेके जाएँगे। कैसे काम होगा बॉस? चलो इसी आइडिया के ऊपर और एक आइडिया आपको बताता हूँ मैं, क्लोजिंग कैसे करना। चलो यमराज आपको ये कहते हैं कि भाई तेरे इलाके में मैं तुझे 200 लोगों का लिस्ट दे रहा हूँ, और ये 200 लोग वो हैं जिनको मैं 31 दिसंबर को उठाने वाला हूँ, और ये यंग लोग हैं, ये 35 साल नौजवान, 40 साल का नौजवान, 32 साल का नौजवान, 29 साल का नौजवान, ऐसे लोगों का लिस्ट मैं तेरे को दे रहा हूँ। और इन 200 लोगों के पास जाना है और जाके तेरे को, इनको मैं उठाने वाला हूँ, तू मिल सकता है, लेकिन कंडीशन ये है कि उनको बताना नहीं है। क्या नहीं बताना है कि 31 दिसंबर को यमराज तुम्हें उठा के लेके जाएँगे, ये बताना नहीं है, लेकिन इनको मैं उठा के लेके जाऊँगा। मुझे बताओ, अगर इन 200 का लिस्ट जो आपने बनाया, अगर इनको 31 दिसंबर 2023 को ईश्वर अगर उठाने वाला है, यमराज उसको लेके लेने को आने वाला है, आप उसके सामने बैठे हो, सच बोलना, पॉलिसी बेचे बगैर उठोगे या नहीं उठोगे? ये मान के इन 200 लोगों को मिलो। मुझे भी पता है, आपको भी मालूम है, ईश्वर कोई किसी को जो लिखा है वो आपके और मेरे कहने से कोई मरता नहीं है। लेकिन अगर ये मान के, और सच बताना यार, आज मेरी ये बातें सुन के आज मान के चलो कि अगर ये वीडियो दस हजार लोग देख रहे हैं और दस हजार लोग रोज के, जैसे मैंने आपको कहा वैसे 3 से 5 मीटिंग करते हुए 200 लोगों को मीटिंग करे या 100 लोगों को मीटिंग करे और 30 पॉलिसी भी अगर बेचते हैं, तो इसका मतलब दस हजार लोग 30 पॉलिसी बेच के 2 महीने में 3 लाख लोगों की पॉलिसी लेंगे। अब मुझे बताओ, ये 3 लाख में से कम से कम मैं ये मान के चलता हूँ 15-20 लोग तो दुनिया छोड़ के जाएँगे कि नहीं जाएँगे। अब ये कौन लोग हैं 3 लाख में से 15-20 जो दुनिया छोड़ के जाएँगे, ना आपको मालूम ना मेरे को मालूम।
ये मान के हम क्यों ना पार्टी के सामने बैठे। और इस तरीके से, इस अंदाज में अगर हम पॉलिसी बेचेंगे तो पॉलिसी बिकेगी या नहीं बिकेगी बताओ मेरे को। एंड एकदम सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन अब मैं आपको देने जा रहा हूं, जिनको भी मेरे साथ अगले साल के लिए जनवरी 2024 से MDRT का सपना हो या डबल MDRT का हो या COT का हो या TOT का हो, एक जबरदस्त ऑनलाइन प्रोग्राम मैं आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूं। मैं ये प्रोग्राम मैं पिछले दो साल से चला रहा हूं और इतना सक्सेस उसमें मिला है, क्योंकि ये ऑनलाइन सेशन के अंदर में 12 महीने के अंदर में मैं 24 सेशंस देता हूं। मैं हर महीने के पहले मंडे को और तीसरे मंडे को मेरा ये प्रोग्राम चलता है, दो दो घंटे का, सेवन टू नाइन पी एम, शाम को सात बजे से लेके रात के नौ बजे तक दो घंटे का ये प्रोग्राम। 24 सेशन के अंदर में मैं आपको MDRT से लेके डबल MDRT, COT या TOT का सपना कैसे पूरा करना वो मैं आप लोगों को बताता हूं। और इसके लिए 24 सेशन अटेंड अगर करने हैं, ऑलमोस्ट 300 लोग जुड़ चुके हैं। मैं अक्टूबर से ये बात कर रहा हूं और 300 लोग जुड़ चुके हैं। और अभी जिसको भी ज्वाइन करना है ऑनलाइन सेशन, ये ज्वाइन कर सकते हैं। इसका नाम है MDRT journey and इसकी फीस है 24 सेशन की, 12 महीने की ऑनलाइन सेशन की पंद्रह हजार रुपए। लेकिन अभी अर्ली डिस्काउंट चल रहा है। क्या करो मालूम है, नीचे जो लिंक दिया ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसमें जाओ और क्लिक करो, सरप्राइज रेट आपको मिल सकता है, राइट। ये surprise rate I don't know कितना होगा, लेकिन it's very surprise and special rate. पहले 100 जैसे ही क्रॉस होते हैं रेट बढ़ जाता है, जैसे 100 क्रॉस हो गए रेट बढ़ जाता है, उस तरह से हमने सेटिंग लगाया हुआ है, राइट। सो जाके उसको क्लिक कीजिए और MDRT journey को जनवरी से मेरे सामने ऑनलाइन सेशन दो दो घंटे के। अभी यहां पर क्या है, यूट्यूब पे समय की एक कमी होती है, समय कम समय के लिए लोग देखते हैं, इसके लिए यहां पर 10-15 मिनट की बातें चलती है, वहां पर आपको दो-दो घंटे स्ट्रेटेजी मैं आपको बताऊंगा, डिटेल स्ट्रेटेजी में आएगा 12 महीने तक, और फॉलोअप भी चलता रहेगा। अलग-अलग सब्जेक्ट के ऊपर मैं बात करता हूं मैं, गोल सेटिंग से लेके प्रोस्पेक्टिंग से लेके प्रेजेंटेशन से लेके क्लोजिंग से लेके अनगिनत टॉपिक उसके अंदर में मैंने डाले हुए हैं। ये जो महीने के दो सेशन है, इसमें फर्स्ट सेशन में दो घंटा मैं टॉपिक कवर करता हूं और पंद्रह दिन के बाद कोई भी सीओटी एजेंट, टीओटी एजेंट, इसका मैं इंटरव्यू लेता हूं। तो ये एक्सपर्ट गाइडेंस भी आपको मिल जाता है और ये एक्सपर्ट कोचिंग भी मिल जाता है। So expert coaching, expert guidance, MDRT journey 24 session, स्वागत है आपका। Thank you so much, have a nice time, God bless you, love you all. धन्यवाद। मिलते हैं अगले सोमवार को, त्योहार में धूम कैसे मचाना उसके ऊपर मैं कुछ टॉपिक लेके आऊंगा। धन्यवाद।